हमारे देश का दुभाग है जी कि इतिहास को सही परस्पेक्टिव में समय पर समाज के सामने रखना किताबों का महत्मा होता है कविताओं का महत्मा होता है साहित्यों का महत्मा होता है वैसा फिल्म जगत का भी महत्मा होता है आजाजी के बार दुनिया मातमा गांधी करते । भी हिम्मत के साथ काम करके मातमा गांधी की जीवन पर पूरी फिल्म बनाई होती और दुनिया सामने रखी होती तो शायद हम मैसेजिंग कर पाते हैं पहली बार एक विदेश्थ्री जब गांधी फिल्म बनाई और उसकार के पुरुसकार मेदा तब जारके के दुनिया को पॉता चाला गांधी इतने बड़े महान वेक्ति थे लेकिन कुछ लोग कहते हैं तो बहुत कुछ फिना पुरिशक्य बात करते हैं लेकिन आप में देखा होगा इमर्जेंसी इतनी बड़ी घटना कोई फिल्म नहीं बना पाई है क्योंकि सत्य को दबाने के लगाता प्यास हुई हमारी देश में भारत विवाजन जब हमने 14 अग बड़ी मुझीबत हो गई है कैसे बूर सकता है देश कभी कभी उस में तो शिखने को मिलता है भारत विवाजन में अथेंटिक को फिल्म नहीं बनी है और इसलिए इन दिन आपने देखा होगा कश्मिर फाइल फिल्म की चर्चा चल देगा है और जो लोग हमेशा प्रिणम आपक्सपरेशन की जड़ने लेकर की गुमते हैं वह पूरी जमार्थ बखलागी यह पिछे 5-6 दिन से और यह फिल्म का तच्छों के आधार पर आट के आधार पर उसकी विवेचना करने के बजाए उसको डिस्टरेज करने के लिए बड़ा पूरी एको स्ट्य उजागर करने का साहस करें उसको जो सट्य लगा उसने प्रस्तुत करने कोशिश की लेकिन उस सत्य को न समझने की तैयारी न स्विकारने की तैयारी है नहीं दुलिया इसको देखे इसके लिए उनकी मंजूरी है जिस प्रकांका शडियंतर पिखले 5-6 दिन से चल रहा है मेरा विशे को फिल्म नहीं है मेरा विशे हैं कि जो सत्य है उसको सही स्वरूप में देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता है कि उसके कई पहलू होता है कि किसी को एक चीज नज़ा आते कि दूसरी नज़ाएगे जीन को लगता है कि फिल्म ठीक नहीं होगा अपनी दूसरी फिल्म बनाए ओन मना करता है लेकिन उनको हरानी हो रही है कि जिस सत्य को इतने सानों तक दबा गर के रखा उसको कप्षों के आधार बज़्य बार लाया जा रहा है और को उसको पूरी एको सुष्टिम लग बदे है और ऐसे समय जो सत्य के लिए जीने वाले लोग हैं उन्होंने सत्य के खाती खड़े होना उनकी जिम्मेबारी होती है और जिम्मेबारी मैं आशा करूंगा सर लोग निभाएंगे